नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, हम लोग कॉमिक्स पढ़ रहे थे dracula aaya maut laaya, जो कि raamrahim की कॉमिक्स है। इसका पहला और दूसरा पार्ट मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है। पहले और दूसरे पार्ट में मैंने इस कॉमिक्स को 43 पेज तक कवर कर लिया था। अब इस पार्ट में इसके आगे कहानी को शुरू करते हैं। अपने आप को बचाने के लिए इसे मारना होगा। Dracula के हाथ से फौरन किरणें निकली, धड़ाक, लेकिन उससे टकराकर बेकार हो गई। तभी उस भयंकर जानवर ने Dracula पर कर दिया पूंछ का वार। आह! कोई साधारण शक्ति इस वार को हरगिज नहीं सह सकती थी, मगर वो, मगर वो तो था पिशाच सम्राट Dracula, जो उस घातक वार को सहकर भी ना केवल संभला था, बल्कि Dracula को समाप्त करना तेरे जैसे के वश का नहीं है, जबकि तुझे खत्म करना मेरे बाएं हाथ का खेल है। लेकिन उस जानवर की मोटी खाल से टकराकर वो अस्त्र भी बेकार हो गया। ओह, ये तो बहुत शक्तिशाली है। अब तो इसे खत्म करने के लिए इस पर पिशाच शक्ति का वार करना होगा। दूसरे ही क्षण हुआ पिशाच शक्ति का जबरदस्त प्रहार, जिसने जा घेरा उस विशाल जानवर को। उस जानवर के तड़पने से जैसे तूफान आ गया वहां। वाह! जो शांत हुआ एक धमाके के साथ। इसी के साथ आजाद हो गए थे मक्कर राज एवं उसके साथी। धन्यवाद Dracula, अगर तुम ना होते तो हम तो गए थे काम से। तुम Dracula के मित्र हो मक्कर राज, मेरे होते कोई तुम्हारा बाल भी बांका नहीं कर सकता। आओ आगे बढ़ें। कुछ दूर आगे चलने के बाद आगे जाने के लिए हमें ये तन्ने का पुल पार करना होगा। ये पुल यहाँ तालाब पर यूँ ही नहीं बना हो सकता है, अवश्य ही इसमें कोई रहस्य छुपा होगा। तुम ठीक कहते हो, ऐसा करते हैं, मैं आगे बढ़ता हूँ, यदि कोई मुसीबत होगी तो सामने आ जाएगी। धड़कते दिल से लकड़ी के तन्ने पर पैर रखा Dracula ने। कोई खतरा ना पाकर आ जाओ, कोई खतरा नहीं है। Dracula के पीछे सारे पुल पार करने लगे, लेकिन जैसे वो तालाब के बीचों बीच पहुंचे, कड़ाक छपाक छपाक, पानी में गिरते ही वहां छिपे खतरे ने उन्हें दबोच लिया। साथियों, मुकाबला करो इनका। सारे बहादुर सारे बहुत बहादुरी के साथ उन भयानक सांपों का मुकाबला करने लगे। खच खचाक फौ, शीघ्र ही सब खत्म हो गए। आगे चलो। फिर अपने रास्ते में आने वाली मुसीबतों का सामना करते हुए उस रास्ते के अंत तक आ पहुंचे थे सभी। ये आखिरी मुसीबत है मित्र Dracula, इसे पार कर हम उस मंदिर तक पहुंच जाएंगे। मैं अभी इस मकड़ी के जाले को काटकर रास्ता साफ करता हूँ।
मकड़ी के जाले को काट काटने आगे बढ़ा dracula. ठीक तभी धाड़, ओह, जाने कहां से आकर गिरी dracula के ऊपर कई मकड़ियां। मक्कर राज एवं उसके साथी कांप उठे थे उन भयंकर मकड़ियों को देखकर। ओफ, ओह। तभी मक्कर राज को मानो होश आया, खत्म करूं इन मकड़ियों को वरना ये हमें मार डालेंगी। और दूसरे ही क्षण सड़ाक, मक्कर राज की पूंछ के शक्तिशाली प्रहार से तड़प उठी वो विशाल मकड़ी। सड़ाक। परिणाम स्वरूप dracula उसकी पकड़ से आजाद हो गया। आजाद होते ही इन्हीं से जकड़ा था ना तूने dracula को, ले अपनी बहादुरी का इनाम। कड़ाक, आज तेरा मांस खाएगा dracula. कड़ाक। सचमुच उस विशाल मकड़ी का भक्षण करने लगा dracula. आहा, मकड़ी का स्वाद, मकड़ी के मांस का स्वाद इत, इत, इतना स्वादिष्ट होगा ये मैंने कभी ना सोचा था। दूसरी ओर मक्करराज और उसके अन्य साथी मकड़ियों को समाप्त कर रहे थे। तत्पश्चात आओ साथियों, अब प्रवेश करते हैं हम समुद्र नगरी में। कुछ क्षणों बाद एक मंदिर के प्रांगण में निकले हम सभी। भड़ाक भड़ाक। समुद्र नगरी के रक्षक दंग रह गए थे उन्हें देखकर। ये तो शत्रु है, खत्म कर दो इन्हें। मगर उन्हें खत्म कर पाना इतना आसान कहाँ था। dracula को खत्म नहीं कर पाओगे तुम, और ना ही मक्कर राज को। आ, ई। मक्कर राज एवं उसके साथी कहर बनकर टूट पड़े थे समुद्र नगरी के सिपाहियों पर। मक्कर राज, तुम इन लोगों को रोको, मैं मनी लेने मंदिर में जाता हूँ। ठीक है। dracula मंदिर की तरफ बढ़ गया। मुझे इसकी सूचना तुरंत ही सम्राट को देनी चाहिए। मंदिर में प्रवेश करते ही dracula चौंक पड़ा। ओह, मांडुका और रणकुंभा तुम? हाँ दोस्त, हम शुरू से ही अदृश्य रूप में तेरा पीछा कर रहे हैं ताकि वक्त आने पर तेरे दुष्ट कर्मों की सजा दी जा सके तुझे। अच्छा हुआ जो तुम दोनों खुद मेरे सामने आ गए, क्योंकि तुम दोनों को अपने हाथों से समाप्त करने की मेरी इच्छा आज पूरी हो जाएगी। तेरी ये इच्छा कभी पूरी नहीं होगी दुष्ट। ये अस्त्र जो तू हमारे हाथों में देख रहा है हमारे कुल देवता की है। आज इन्हीं से तेरी गर्दन काटकर देवता को बलि चढ़ाएंगे हम। एक घमासान टकराव शुरू होने जा रहा था इधर, जबकि उधर। क्या कह रहे हो? मैं सही कह रहा हूं, वो लोग मंदिर तक पहुंच गए हैं। लेकिन कैसे? उस गुप्त रास्ते से जिसे हम अबेग समझते थे।
तुम फौरन सेना लेकर वहां पहुंचो, तब तक हम उन्हें रोकते हैं। जो आज्ञा सम्राट। अगले पल अगर dracula ने मणि प्राप्त कर ली तो अनर्थ हो जाएगा। उधर मक्कर राज एवं उसके साथी तबाही बरसा रहे थे रक्षक सैनिकों पर। मक्कर लोक का एक एक सैनिक तुम्हारे बीस बीस रक्षक के बराबर है दुष्टों, पूरी समुद्र नगरी को खत्म कर डालेंगे हम। तभी तुम्हारा यह सपना कभी पूरा नहीं होगा दुष्ट मक्कर राज। हमारे देवता का ये प्रलयंकारी अस्त्र मौत की बारिश बरसाएगा तेरे सैनिकों पर। सचमुच ठीक वैसा ही हुआ था जैसा समुद्र ने कहा था। सर आ, आ, आई। मौत की ये बारिश तेरे सैनिकों ओह और तुझे मिट्टी में मिला देगी। नहीं। अगले पल मक्कर राज की चीखें पूरे समुद्र नगरी को गुंजाती चली गई। जब हुई उस पर मौत की बारिश। नहीं आ। कुछ ही पलों बाद उसके जीवन के साथ उसकी चीखें भी शांत हो गईं। मक्कर राज खत्म हुआ। अब dracula को देखना चाहिए मुझे। उधर मंदिर में dracula और मांडुका एवं रणकुंभा के बीच भयंकर युद्ध छिड़ा हुआ था। ये अंगारों की बारिश तुझे जलाकर राख कर देगी dracula. dracula के लिए ये आग की बारिश पानी की बारिश के समान है मूर्ख रणकुंभा। ले अब मेरा वार संभाल। कर कड़ाक। अगले पल वहां बारिश होने लगी जहरीले बिस्तर और बिच्छुओं की। ओह उफ, अपने जान खतरे में देख दोनों एक साथ पुकार उठे, रक्षा कीजिए कुल देवता। अगले ही क्षण मानो चमत्कार हुए। कर कर आग की लपट में घिरते चले गए सांप एवं बिच्छू। और जब वो आग शांत हुई तो तेरा ये वार भी विफल गया dracula. अगर कोई और वार करना है तो वो भी करके देख ले। dracula की पिशाच शक्तियों को कम समझने की गलती मत कर मूर्ख। dracula तुम्हें तो तुम्हें तुम्हारे देवता को भी देख सकता है और खत्म कर सकता है। अपनी तरफ बढ़ती मौत से जूझ गए मांडुका एवं रणकुंभा। उफ, इस पर तो किसी प्रकार का कोई असर ही नहीं हो रहा है। अब हमारी मृत्यु निश्चित है। मौत बना dracula अभी भी तेजी से उनकी ओर बढ़ रहा था। और यही वो क्षण था जब सम्राट समुद्रा ने वहां प्रवेश किया। सामने का दृश्य देख उसे सारा माजरा समझते देर ना लगी। ओह, उन दोनों के प्राण संकट में है, मुझे उनकी रक्षा करनी चाहिए। अगले क्षण हवा में लहराया समुद्रा के हाथ में थमा पंचमुखी त्रिशूल साए और जा धसा dracula के शरीर में। आई।
इस बार ने शायद dracula की शक्ति छीन कर दी थी, क्योंकि वो पुनः अपने वास्तविक आकार में आने लगा था। आह, आह, इस पंचमुखी त्रिशूल की शक्ति से मेरी शक्ति छीन हो चुकी है। अब मैं इन तीनों का एक साथ मुकाबला नहीं कर सकता। किसी तरह इन्हें यहीं रोककर मुझे पिशाच मणि को हासिल करनी चाहिए और इन्हें रोकेगी मेरी पिशाच अग्नि। अगले पल वहां भड़क उठी भयंकर आगे। ओह उफ, मेरी ये पिशाच अग्नि तुम्हें आगे नहीं बढ़ने देंगी, क्योंकि इसे केवल मैं ही बुझा सकता हूँ। अब वो मणि प्राप्त करने से मुझे कोई नहीं रोक सकता। इतना कहकर dracula तेजी से मंदिर के अंदर की तरफ भाग खड़ा हुआ था। <laughs> ओह उफ, आग बुझाने का प्रयत्न किया सम्राट समुद्रा ने, लेकिन सफल ना हुआ। उफ, मेरा वर्षावार भी असफल रहा। अब ये आग नहीं बुझ सकती। अब क्या होगा? अब कुछ नहीं हो सकता। वो मणि अब dracula की है, ये तो अनर्थ हो जाएगा। मणि प्राप्त करते ही dracula अत्यंत शक्तिशाली हो जाएगा और फिर हर तरह तबाही मचा देगा। लेकिन हम कर भी क्या सकते हैं? आग का ये दरिया पार करना असंभव है। मानवता का विनाश रोकने के लिए इस असंभव कार्य को मैं संभव करके दिखाऊंगा। किसी सांप की तरह फुंकार उठा रणकुंभा। फिर एक मोटे खंबे के पास पहुंचकर इस खंबे को उखाड़ना होगा। एक झटके में खंबा उखाड़कर अपने हाथ में थाम लिया उसने। कुछ ना समझ में आते हुए भी खंबे को खोखला करने में जुट गए सम्राट मांडुका। कुछ ही क्षणों में खंबे में इतना बड़ा रास्ता बन गया था कि एक आदमी आसानी से उसमें से गुजर सके। पिताजी, अब आप अपनी शक्ति से इस खंबे को खोखला कर दीजिए। खोखले खंबे को नीचे रख वो उसमें घुस गया। पिताजी, आप इस खंबे को आग में धकेल दीजिए। अब वे दोनों रणकुंभा की योजना समझ चुके थे। वाह, आग से पार करने का क्या नया तरीका खोजा है रणकुंभा ने। हमें गर्व है अपने पुत्र की बुद्धि पर। अगले ही क्षण, हे देवता, राजकुमार की रक्षा करना। धधकती आग के बीच से हो गुजरता खंबा सुरक्षित दूसरी ओर जा पहुंचा। अगले पल धधकती आग पार कर चुका हूं मैं। अब इस खोखले खंबे को वापस धकेल देता हूं। उस खोखले खंबे को वापस धकेल कर अंदर की तरफ भागा भाग खड़ा हुआ रणकुंभा। मणि को प्राप्त ना कर लिया हो dracula ने। इधर dracula मणि के पास पहुंच चुका था। <laughs> अब सिर्फ हाथ बढ़ाने भर की देरी है, फिर ये मणि मेरी होगी। मणि को उठाने के लिए हाथ बढ़ाया dracula ने, तभी रणकुंभा द्वारा छोड़ी किरणें उससे टकराई। साएं आ इस अवसर का भरपूर लाभ उठाया रणकुंभा ने। मणि प्राप्त करनी होगी मुझे, इसी से अंत हो सकता है इसका। अब dracula का नाश निश्चित है, जबकि रणकुंभा को वहां देख बुरी तरह हैरान था dracula. रणकुंभा, तूने आग का दरिया पार कर लिया। रणकुंभा नहीं, अपनी मौत बोल मुझे dracula, क्योंकि आज तेरी मौत बनने ही आया हूं मैं यहाँ। मुझे किसी तरह मणि इसके हाथ से गिरानी होगी। ये सोचकर dracula ने कर दिया वार, लेकिन रणकुंभा पूरी तरह सतर्क था। हे शक्तिशाली मणि, मेरी रक्षा कर। अगले ही पल पिशाच मणि से किरने के कुछ छल्ले निकले और अजगर के शरीर पर गिरने लगे। दूसरे ही पल वो सारे छल्ले अजगर के शरीर पर कसने लगे। कुछ क्षण बाद जमीन पर उस भयानक अजगर के शरीर के टुकड़े पड़े थे। तभी तेरह बार विफल गया dracula अब अपनी मौत की तैयारी कर ले। इसके साथ ही मणि की शक्ति किरणें धीरे धीरे dracula की तरफ बढ़ रही थी। नहीं, मौत के घेरे में पहुंचकर चीख उठा था dracula, नहीं। धीरे धीरे वे किरणें dracula के शरीर में समाने लगी। आह! कुछ क्षण बाद काला कोयला बना dracula का शरीर नीचे जा गिरा। धड़ाम! मौत ने अपने आगोश में ले लिया था उसे। इतने पर भी बस नहीं किया था राजकुमार रणकुंभा ने। इसके शरीर को टुकड़े टुकड़े में विभाजित कर दूंगा मैं। तभी ठहरो, इस शरीर को नष्ट करने की भूल मत करना रणकुंभा, वरना dracula की आत्मा इसमें से आजाद हो जाएगी और फिर और फिर से एक और नया शरीर धारण करके तबाही का दूत बन जाएगी। ओह, तो फिर इसका क्या करेंगे? चूंकि dracula की आत्मा इस शरीर में कैद है, इसलिए हमें इस शरीर को किसी ऐसी सुरक्षित जगह रखना होगा जहां कोई भी दुष्ट प्रवृत्ति का व्यक्ति ना पहुंच सके। मैं जानता हूं ऐसी एक जगह, आइए मेरे साथ। dracula का शरीर उठाकर मांडुका और रणकुंभा सम्राट समुद्रा के साथ चल दिए। काफी लंबी यात्रा के पश्चात ये अजगर लोक है। यहाँ के सम्राट मेरे बहुत अच्छे मित्र हैं। हम इस दुष्ट का शरीर उनकी निगरानी में यहाँ रखवा देते हैं। सम्राट समुद्रा ठीक कह रहे हैं पिताजी, अजगर लोक इसके लिए एकदम सुरक्षित है। ठीक है। फिर वे अजगर लोक के सम्राट के पास पहुंचे और उन्हें सारी बात बता दी। सारी बात सुनकर, ठीक है मित्र, इस दुष्ट को मैं ऐसी जगह रखवा देता हूँ जहाँ सूर्य की किरणें भी नहीं पहुँच सकती। कुछ देर बाद अजगर लोक के एक द्वीप पर, ये जुंगीला द्वीप है मित्र, यहाँ से ये शैतान कभी आजाद नहीं हो पाएगा, क्योंकि इस टापू की सुरक्षा हमारे राज्य की सबसे शक्तिशाली शक्तियां करती हैं।
Dracula के शरीर को जोंगीला द्वीप की गुफा में रखने के बाद, धन्यवाद सम्राट, मुझे आपकी दोस्ती पर गर्व है सम्राट मांडुका। dracula को समाप्त करने का एक बार फिर धन्यवाद स्वीकार कीजिए पताल सम्राट। इसमें धन्यवाद की कोई बात नहीं है सम्राट। हमने तो dracula को समाप्त करके अपने लोक के साथ साथ समस्त प्राणी जगत को dracula के कहर से बचाया है। अच्छा सम्राट, अब विदा। विदा सम्राट, देवता ने चाहा तो फिर मिलेंगे। फिर एक दूसरे से विदा लेकर वे अपने अपने लोक की तरफ चल पड़े, पीछे छोड़ के सुनसान और वीरान जोंगीला टापू, जिसकी रक्षा कर रहे थे अजगर लोक के सबसे शक्तिशाली रक्षक, क्योंकि इस टापू पर कैद था पिशाच सम्राट dracula. इसी के साथ ये कहानी यहीं समाप्त होती है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट ज़रूर कर लेना, और जहां इस वीडियो की ज़रूरत हो वहां इसे शेयर ज़रूर कर देना। Thanks for watching my videos.